नमस्कार दोस्तों स्वागत है अब सभी का हमारी यूट्यूब चैनल में दोस्तों आज की स्विडिम आपको बताऊंगा कि आप कैसे अपने वाट्सेप की नेट को बंद कर सकते हैं अगर आप अपने वाट्सेप की नेट को बंद करना चाहते हैं और चाहते हैं कि आपकी व प्रफोन में कुछ setting करना होता है तो यहां पर हम अपने फोन में setting को open करते हैं और setting open हो जाने के बाद यहां पर हम नीचे के तरफ स्क्रोल डाउन करके आते हैं तो यहां पर आपको एक option मिलता है अगर आपके फोन में यहां पर नहीं आ रहा है तो आप यहां पर मैंजऑ में और अपको यहां को डूंड़ना होगा अपने phone में WhatsApp को यहाँ पे आप WhatsApp को ढूंड लिजिएगा अगर आपको आपके phone में WhatsApp नहीं मिल रहा है तो यहाँ पे चाहें तो आप लिखके search कर सकते हैं मेरे phone में यह WhatsApp है मैं इस पे click करता हूँ और दोस्तो WhatsApp पे click कर देने का बाद यहाँ पे आपको एक option मिलता है data usage का तो यहाँ पे आप click किजएगा data usage पे और यहाँ पे आपको दो option मिलते हैं mobile data और Wi-Fi तो यहाँ पे आप इस दोनों option को off कर दिजएगा और दोस्तों off कर देने के बाद यहाँ से हम इसे सिधे cut करते हैं और इसके बाद एक बार यहाँ पे click करके इसे आपको refresh कर लेना होगा अब दोस्तों open करते हैं अपने whatsapp को और यहाँ पे अगर हम किसी भी व्यक्ति को message करेंगे तो message अब किसी के पास send नहीं होगा और नहीं किसी व्यक्ति के पास से message आ सकता है for example के यहाँ पे देखिए अभी मैं highly कर send किया हूँ और यहाँ पे यह send नहीं हुआ है दोस्तों इस तरह का setting कर देने से आपकी जो दूसरी एप है facebook, youtube, twitter वो चलती रहेंगी उस एप पे कोई भी परभाव नहीं पड़ेगा अगर दोस्तों आप इसे ठीक करना चाहते अपने whatsapp की net को आप on करना चाहते है तो आपको फिर से अपनी setting में जाके आपको वो setting को change कर देना होगा जिससे आपकी whatsapp की net चलने लेगेंगी उमीद करता हूँ यह छोटी सी वीडियो आपके काम की विए अपके helpful होगी दोस्तों अगर वीडियो अच्छे लगे तो इसे लाइक कीजिए शेयर कीजिए अपने दोस्तों वाट से फिस्बूक ग्रूप में अब इसे simple simple वीडियो में अपने चैनल पे लेकर आते रहत हो तो आपने चैनल को जोरू सब्सक्राइब कीजिएगा मिलते के लिए अपने ख्याल रखेगा बाई